हिंदू पुराणों में भक्तों की सुविधा के लिए ये बताया गया है कि कौन से देवी देवता को कौन सा पुष्प चढ़ाना चाहिए, कौन सा भोजन खिलाना चाहिए और कौन सा रंग उन्हें प्रिय है, जिसके आधार पर हम उनके भक्त जो हैं वो उनके बेहतर तरीके से जान पाते हैं और अपने आराध्य को प्रसन्न रखने की पूरी कोशिश करते हैं। देवी देवताओं के किसी भी मंदिर या उनसे जुड़ी कहानियाँ और तस्वीरों में हम हमेशा उन्हें किसी खास तरह के पशु या पक्षी को उनके वाहन के तौर पर देखते हैं। शिव की नंदी हो या दुर्गा माता के शेर, भगवान विष्णु के गरुड़ से लेकर इंद्र के ऐरावत हाथी तक लगभग सभी देवी देवताओं को हमने पशु या पक्षी पर सवार ही देखा है। पर क्या दोस्तों आपने कभी सोचा है कि भगवान को वाहन की ज़रूरत क्यों पड़ी, जबकि वो अपनी दिव्य शक्तियों से कहीं भी आसानी से कहीं भी आ जा सकते हैं, फिर भी उनको पशु या पक्षी की आवश्यकता पड़ी। दरअसल भगवान के साथ जानवरों को जोड़ने के पीछे कोई कारण है। भारत में जितने भी ऋषि मुनि हैं उन्होंने भगवानों के वाहन के रूप में पशु पक्षियों को जोड़ा है। असल में देवताओं के साथ पशुओं को उनके व्यवहार के अनुरूप जोड़ा गया है। तो आज मैं आपको यही बताना चाह रही जान बताना चाह रही हूँ कि देवी देवता और उनके वाहनों के पीछे छिपी कहानी के बारे में कि कौन से देवी देवता का वाहन कौन है। तो देर न करते हुए हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। देवी देवताओं ने अपने वाहनों के रूप में आ, कुछ ज, उनको वहाँ पशु पक्षियों को चुना है। देवी देवताओं ने अपने वाहनों के रूप में कुछ पशु या पक्षियों को चुना है तो इसके पीछे उनकी विशिष्ट योग्यता ही रही होगी। ब्रह्मा अर्थात ईश्वर ही मात्र सर्वोच्च है। देवी और देवता एक ब्रह्मा के प्रतिनिधि है। देवी और देवता तैतीस प्रकार के होते हैं और ये तैतीस प्रकार के देवी देवताओं के हजारों गण होते हैं जिन्हें देवगण कहा जाता है। प्रजापति कश्यप की पत्नी विनीता के दो पुत्र हुए, गरुण और अरुण। गरुड़ जी विष्णु की शरण में चले गए और अरुण जी सूर्य के सारथी हुए। संपाति और जटायु इन्हीं अरुण के पुत्र थे। राम के काल में संपाति और जटायु की बहुत ही चर्चा होती है। ये दोनों भी दंडकारण्य क्षेत्र में रहते थे। खासकर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में इनकी जाति के पशुओं की संख्या अधिक थी। छत्तीसगढ़ के दंडकारण्य में गिद्धराज जटायु का मंदिर है। स्थानीय मान्यता के मुताबिक दंडकारण्य के आकाश में ही रावण और जटायु का युद्ध हुआ था और जटायु के कुछ अंग दंडकारण्य में आकर गिरे थे, इसलिए यहाँ एक मंदिर है। दूसरी ओर मध्य प्रदेश के देवास जिले की तहसील बांगली में जटाशंकर नाम का एक स्थान है, जिसके बारे में कहा जाता है कि गरुड़ राज जटायु वहां तपस्या करते थे। जटायु पहला ऐसा पक्षी था जो राम के लिए शहीद हो गया था। जटायु का जन्म कहाँ हुआ ये तो पता नहीं है दोस्तों, लेकिन उनकी मृत्यु दंडकारण्य में हुई थी।
महालक्ष्मी का दूसरा वाहन जो होता है, महालक्ष्मी का जो दू, दूसरे नंबर का पशु है, उनका वाहन है उल्लू। आजकल ये प्रजाति बिल्कुल लुप्त हो गई है। पश्चिम मान्यता के अनुसार किस व्यक्ति को मूर्ख बनाना अर्थात उल्लू बनाना कहा जाता है, इसका ये मतलब है कि मूर्ख व्यक्ति को उल्लू समझा जाता है, लेकिन यह एक धारणा बिल्कुल गलत है। उल्लू सबसे बुद्धिमान निशाचरी प्राणी होता है। उल्लू को भूत और भविष्य के ज्ञान पहले से ही हो जाता है। भारतीय संस्कृति में उल्लू की शुभता और धन संपत्ति का प्रतीक माना जाता है। हालाँकि अधिकतर लोग इससे डरते हैं। इस डर के कारण ही उसे अशुभ भी माना जाता है। अधिकतर यह कहा जाता है कि यह तांत्रिक विद्या के लिए कार्य करता है। उल्लू के बारे में देश विदेश में कई तरह के विचित्र धारणाएँ फैली हुई हैं। अधिक संपन्न होने के चक्कर में लोग दुर्लभ प्रजाति के उल्लुओं के नाखून, पंख आदि को लेकर तांत्रिक क्रिया करते हैं। कुछ लोग तो इनको दीपावली की रात को बलि भी चढ़ाते हैं, जिसके कारण इस पक्षी पर संकट गहरा गया है। हालाँकि ऐसा करने से रही सही लक्ष्मी भी चली जाती है और आदमी पहले से ही अधिक गहरे संकट में फंस जाता है। रहस्यमय प्राणी जो उल्लू होता है, जब पूरी दुनिया सो रही हो तो ये दोस्तों बहुत जगता है। ये अपनी गर्दन को 170 अंश तक घुमा लेता है और ये रात्रि में उठते समय पंखों की आवाज़ नहीं निकालता है कि आँखें कभी नहीं झपकती है। उल्लू का हु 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 उच्चारण एक उसका मंत्र है। उल्लू की दृष्टि तेज होती है। दूसरा गुण इसका नीरव उड़ान। तीसरा गुण इसमें क्या होता है कि शीत ऋतु में भी उड़ने की क्षमता होती है। इसके अलावा इसकी योग्यता है कि उसकी विशिष्ट श्रवण शक्ति बहुत छोटी सी छोटी आवाज़ को भी ये तेज़ी से पकड़ लेता है। पांचवी योग्यता थी धीमे उड़ने की भी योग्यता। उल्लू के ऐसे ऐसे गुण हैं जो अन्य किसी प्राणी में नहीं होते। उसकी इस और उसकी इसकी योग्यता को देखकर अब वैज्ञानिक इसी तरह के विमान बनाने में लगे हुए हैं। ये एक ऐसा प्राणी है जो किसानों के लिए अच्छा साबित हो सकता है क्योंकि ये खेत में चूहे, सांप, बिच्छू आदि नहीं आ, आने देता है। इसके अलावा छोटे मोटे कीड़े के लिए उल्लू एक दमनकारी पक्षी है। भारत में लगभग साठ जातियाँ उपजातियों के उल्लू पाए जाते हैं। अब मैं दोस्तों आपको ये बताऊँगी कि उल्लू कैसे बना लक्ष्मी जी का वाहन। तो बात ऐसी है कि प्राणी जगत की संरचना करने के बाद एक रोज सभी देवी देवता धरती पर विचरण करने आए। जब पशु पक्षियों ने उन्हें पृथ्वी पर घूमते हुए देखा तो उन्हें अच्छा नहीं लगा और वो सभी एकत्र होकर उनके पास गए और बोले, आपके द्वारा उत्पन्न होने पर हम धन्य हुए हैं। हम आपको धरती पर जहाँ चाहेंगे वहाँ ले जाएँगे। कृपया आप हमें वाहन के रूप में चुनें और हमें कृतार्थ करें। देवी देवता ने उनकी बात मानकर उन्हें अपने वाहन के रूप में चुनना आरंभ कर दिया। जब लक्ष्मी जी की बारी आई तो वह असमंजस में पड़ गई कि किस पशु पक्षी को वह अपना वाहन चुने। इस इस बीच पशु पक्षियों में भी होड़ लग गई कि वो लक्ष्मी जी के वाहन बनना चाह रहे थे। इधर लक्ष्मी जी सोच विचार करनी थी, तब तक पशु पक्षियों में लड़ाई होने लगी। इस पर लक्ष्मी जी ने उन्हें चुप कराया और कहा कि प्रत्येक वर्ष कार्तिक अमावस्या के दिन मैं पृथ्वी पर घूमने के लिए आती हूँ। उस दिन मैं आप में से किसी एक को अपना वाहन बनाऊँगी। कार्तिक अमावस्या के रोज सभी पशु पक्षी आँखें बिछाए लक्ष्मी जी की राह निहारने लगे। रात के समय जैसे ही लक्ष्मी जी धरती पर पधारी, उल्लू ने अंधेरे में अपनी तेज नजरों ने पहले देख लिया और उनके समीप पहुँच गया और उनसे प्रार्थना करने लगे कि आप मुझे अपना वाहन स्वीकारें। लक्ष्मी जी ने चारों ओर देखा तो उन्हें कोई भी पशु पक्षी दिखाई नहीं दिया, तो उन्होंने उल्लू को अपना वाहन स्वीकार कर लिया। तभी से उन्हें वाहिनी कहा जाता है। अब सरस्वती माता का जो वाहन है वो हंस है। हंस पवित्र, जिज्ञासु और समझदार पक्षी होता है। ये जीवन पर्यंत एक हंसनी के साथ ही रहता है। परिवार में प्रेम और एकता का ये सबसे श्रेष्ठ उदाहरण है। इसके अलावा हंस अपने चुने हुए स्थानों पर ही रहता है। इसकी खासियत यह है कि अन्य पक्षियों की अपेक्षा सबसे ऊंचाई पर उड़ान भरता है और लंबी दूरी तय करने में सक्षम होता है। जो ज्ञानी होते हैं वह हंस के समान ही होते हैं। जो बुद्धित्व प्राप्त कर लेते हैं उनको परमहंस कहा जाता है। ज्ञान की देवी माँ सरस्वती की सबसे बेहतर वाहन हंस ही हो सकता है। माँ सरस्वती का हंस पर विराजमान होना यह बताता है कि ज्ञान से ही जिज्ञासा को शांत किया जा सकता है। ज्ञान से ही जीवन में पवित्रता, नैतिकता, प्रेम और सामाजिकता का विकास होता है। ज्ञान क्या है? जो जो भी अज्ञान है उसे जा, जान लेना ही ज्ञानी हम होने का प्रथम लक्षण है। अब चौथे जो वाहन जो है देवताओं का वो है शिव जी का नंदी बैल। शिव के एक गण का नाम है नंदी। प्राचीन काल किताब कामशास्त्र, धर्मशास्त्र, अर्थशास्त्र, मोक्षशास्त्र में से कामशास्त्र की रचना का नंदी नहीं की थी। विश्व की लगभग सभी प्राचीन सभ्यताओं में बैल का महत्व दिया गया है। सुमेरियन, बेबीलियन, असीरिया और सिंधु घाटी की खुदाई में भी बैल की मूर्ति पाई जाई है। इससे प्राचीन काल से ही बैल का महत्व दिया जा रहा है। भारत में बैल खेती के लिए हल में जोते जाने वाला एक महत्वपूर्ण पक्षी रहा है। जिस तरह गायों में कामधेनु श्रेष्ठ मानी गई है, उसी तरह बैलों में नंदी श्रेष्ठ है। ऐसा कहा जाता है कि खामोश रहने वाले बैल का चरित्र उत्तम और समर्पण भाव वाला बताया गया। इसके अलावा वो बैल वो अपने बल और शक्ति का भी प्रतीक है। बैल को मोह माया और भौतिक इच्छाओं से परे रहने वाले प्राणी भी माना जाता है। ये सीधा साधा प्राणी जब क्रोधित होता है तो सिंह से भी भिड़ लेता है। यही सब कारण है कि जिस भगवान शिव ने बैल को अपना वाहन बनाया। शिव जी का चरित्र भी बैल समान ही माना गया है। पौराणिक कथा के में ऐसा कहा गया है कि शिलाद ऋषि ने शिव की तपस्या के बाद नंदी को पुत्र के रूप में पाया था। नंदी को उन्हें वेदादि ज्ञान सहित अन्य ज्ञान भी प्रदान किया। एक दिन शैलाद शैलाद ऋषि के आश्रम में मित्र और वरुण नाम के दो दिव्य संत पधारे और नंदी ने पिता की आज्ञा से उनकी खूब सेवा की। जब वो जाने लगे तो ऋषि को तो लंबी उम्र और खुशहाल जीवन का आशीर्वाद दिया तथा नंदी को नहीं।
लेकिन नंदी को नहीं दिया। तब शैलादी ऋषि ने उनसे पूछा कि आपने हम, हमारे बेटे नंदी को आशीर्वाद क्यों नहीं दिया? तब संतों ने कहा कि नंदी अल्पायु है। ये सुनकर शैलाद ऋषि चिंतित हो गए, पर पिता की चिंता को नंदी ने भाप कर पूछे, क्या बात है? तो पिता ने कहा, तुम्हारी अल्पायु के बारे में संत कह गए, इसलिए चिंतित। ये सुनकर नंदी हंसने लगा और कहने लगा कि आपने मुझे भगवान शिव की कृपा से पाया तो मेरी उम्र की रक्षा भी वही करेंगे, आप क्यों नाहक चिंता करते हो? इतना कहते ही नंदी भुवन नदी के किनारे शिव की तपस्या करने के लिए चले गए। कठोर तप करने के बाद शिवजी प्रकट हुए और कहा, वरदान मांगो वत्स। तब नंदी ने कहा कि मैं ता, ता उम्र आपके सानिध्य में रहना चाहता हूँ। नंदी के समर्पण से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने नंदी को पहले अपने गले लगाया, अपने उन्होंने उन्हें बैल का चेहरा देकर उन्हें अपने वाहन, अपना दोस्त, अपने गणों में सर्वोत्तम के रूप में स्वीकार किया। पांचवा वाहन माँ पार्वती का बाघ है। माता पार्वती की वाहन बाघ है तो दुर्गा माता का वाहन शेर। माता दुर्गा को शेरावाली कहा जाता है। बाघ तो माता पार्वती का वाहन है। बाघ अदम्य साहस, क्रूरता, आक्रामकता और शौर्यता का प्रतीक है। बाघ की दहाड़ के आगे संसार का बाकी सभी आवाजें कमजोर लगती हैं। यह तीनों विशेषताएं माँ पार्वती के आचरण में भी देखने को मिलती हैं। माता पार्वती का हृदय बहुत कोमल है। माँ की पूजा यदि सच्चे मन और श्रद्धा के साथ की जाए तो हर बिगड़े कार्य बन जाते हैं, लेकिन यदि माता को किसी भी रूप में अपमान हो या उनसे वाद खिलाफी की गई तो फिर उनका क्रोध देखने लायक होगा। कुछ लोग मन्नत को कर लेते हैं लेकिन काम होने के बाद उसे पूरी नहीं करते, तब माँ उनको याद दिलाने के लिए भक्तों को धन चक्कर बना देती है। एक दिन माँ पार्वती और भगवान शिव साथ बैठे थे। मजाक में ही शिवजी ने माता को काली कह दिया। माँ को बहुत बुरा लगा और वो कैलाश छोड़कर एक वन में चली गई और कठोर तपस्या में लीन हो गई। इस बीच एक भूखा शेर माँ पार्वती को खाने की इच्छा से वहां पहुंचा, लेकिन वह वहीं चुपचाप बैठ गया। माता के प्रभाव के चलते वह बाघ भी तपस्या कर रही माँ के साथ वह वहीं सालों चुपचाप बैठा रहा। माँ ने हट कर ली थी कि जब तक वो गौरी नहीं हो जाएंगी तब तक वो यह तपस्या करती रहेंगी। तब शिवजी वहां प्रकट हुए और देवी को गौरा होने का वरदान देकर चले गए। फिर माता ने पास की एक नदी में स्नान किया और बाद में देखा कि एक बाघ वहां चुपचाप बैठा माता को ध्यान से देख रहा है। माता पार्वती को जब ये पता चला कि ये शेर उनके साथ ही तपस्या में सालों से बैठा हुआ है तो माता ने प्रसन्न होकर उसे वरदान स्वरूप अपना वाहन बना लिया। तब से माँ पार्वती का वाहन बाघ हो गया। और अगर हम दूसरी कथा के अनुसार देखें तो स्कंद पुराण के तमिल संस्मरण कांडा पुराणम में उल्लेख है कि देवासुर संग्राम में भगवान शिव के पुत्र मरुगन यानी कि कार्तिकेय ने दानव तारक और उनके दो भाइयों सिंहामुख में एवं सुरापदम पर को पराजित किया। अपनी पराजय पर सिंहामुखम माफी मांगी तो मरुगन ने उसे एक शेर में बदल दिया और अपना महा माता दुर्गा के वाहन के रूप में सेवा करने का आदेश दिया।
छठा वाहन गणेश जी का जो है वो है मूषक। भगवान ने, भगवानों ने अपनी सवारी बहुत ही विशेष रूप से चुनी है दोस्तों। उनके वाहन उनके चरित्रिक विशेषताओं को भी बताते हैं। शिव पुत्र गणेश जी का वाहन मूषक मूषक शब्द संस्कृत के मूष से बना है, जिसका अर्थ है लूटना या चुराना। सांकेतिक रूप में मनुष्य का दिमाग मूषक चुराने वाले यानी चूहे जैसा ही होता है। ये स्वार्थ भाव से घिरा होता है। गणेश जी का चूहा पर बैठना इस बात का संकेत करता है कि उन्होंने स्वार्थ पर विजय पाई है और जन कल्याण के भाव को अपने भीतर जागृत किया है। वैज्ञानिक भी ऐसा कहते हैं कि मनुष्य और चूहे के मस्तिष्क का आकार प्रकार एक तरह ही है। चूहे का किसी न किसी रूप में मनुष्य से कोई संबंध ज़रूर है, उसी तरह जिस तरह की चूहे और हाथी का। अगला वाहन जो है देवता का वो है कार्तिक देवता का मयूर है। मोर जो होते हैं भारत के राष्ट्र पक्षी है, जैसे कि हम सब जानते हैं, और ये पक्षी राष्ट्र महत्व भी रखता है, उतना ही धार्मिक महत्व भी। हिंदू पौराणिक कथा के अनुसार भगवान मेरुगन ये कहे तो कार्तिक वाहन का कार्तिक भगवान का वाहन जो है वो मोर है। एक मान्यता के अनुसार अरब में रह रहे यजीदी समुदाय कुर्द धर्म के लोग हिंदू ही हैं और उनके देवता कार्तिक है जो मोर पर सवार है। भारत में, दक्षिण भारत में कार्तिक जी की अधिक पूजा होती है। कार्तिकेय की स्कंद भी कहा जाता है, जो शिव के बड़े पुत्र हैं। इनका वाहन मोर है। एक कथा के अनुसार अगर हम देखें तो कार्तिक को यह वाहन भगवान विष्णु ने उनकी साधक क्षमता को देखकर ही भेंट किया था। मयूर का मन चंचल होता है। चंचल मन की साधना बड़ी ही मुश्किल होती है। कार्तिक ने अपने मन का साथ रखा था। वही एक अन्य कथा में इसे दंभ के नाशक के तौर पर कार्तिक के साथ बताया गया है। संस्कृत भाषा में लिखे गए स्कंद पुराण के तमिल स्मरण कांडा पुराणम में उल्लेख है कि देवासुर संग्राम में भगवान शिव के पुत्र मुरुगन ने दानव तारक और उनके दो भाइयों सिंह सिंहामुखम एवं सुरापदम को पराजित किया था। अपनी पराजत पर सिंहामुखम का माफ़ी मांगी तो मुरुगन ने उन्हें एक शेर में बदल दिया और अपना माता दुर्गा के वाहन के रूप में सेवा करने के लिए आदेश दिया। दूसरी ओर मेरुगन से लड़ते हुए सम संपा पदम सुरपदम एक पहाड़ के रूप ले लेता है। मेरुगन अपने भाले से पहाड़ के दो हिस्से में तोड़ देते हैं। पहाड़ का एक हिस्सा मोर बन जाता है तो दूसरा जो मेरुगन का वाहन बनता है तो दूसरा हिस्सा मुर्गा बन जाता है, जो कि उनके झंडे पर मेरुगन का प्रतीक बन जाता है। इस प्रकार ये पौराणिक कथा बताती है कि माँ दुर्गा और उनके बेटे मेरुगन के वाहन वास्तव में दानव है, जिन पर कब्जा कर लिया गया है। इस तरह वह ईश्वर से माफ़ी मांगने के बाद उनके सेवक बन जाते हैं। आठवां वाहन इंद्र का सफ़ेद हाथी। आजकल सफ़ेद हाथी तो बहुत कम पाए जाते हैं। मनुष्य ने इसका कत्लेआम कर दिया। इनकी चर्बी और हाथ हाथी दांत के लिए एक के लिए ये लगभग लुप्त प्राय है। इंद्र ने अपने वाहन एरावत नामक एक हाथी को बनाया। समुद्र मंथन के दौरान चौदह रत्नों में से एक एरावत की ही उत्पत्ति हुई थी। हाथी शांत, समझदार और तेज बुद्धि का प्रतीक है। एरावत को चार दांतों वाला बताया गया है। ईरा का अर्थ जल है, अतः इरावत समुद्र से उत्पन्न हाथी को एरावत नाम दिया गया है।
अब मैं बताती हूँ कि यमराज का वाहन भैंसा। यम नमम एक वायु होती है। मरने के बाद व्यक्ति उक्त वायु में जाकर स्थित हो जाता है और फिर प्रकृति चक्र अनुसार पुनः धरती पर जन्म ले लेता है। यम नामक एक देवता है जिनको मृत्यु का देवता कहते हैं। ये दक्षिण दिशा के दिक्पाल कहे जाते हैं। यमराज को भैंसे पर सवार बताया गया है। भैंसा जो होता है एक सामाजिक प्राणी होता है। सभी भैंसे मिलकर एक दूसरे की रक्षा करते हैं और ये एकता का प्रतीक है। भैंसा अपनी शक्ति और फुर्ती के लिए भी जाना जाता है। ये अपनी शक्ति के साथ शक्ति का कभी दुरुपयोग नहीं करता है। भैंसा अपनी आत्मरक्षा में ही किसी पर हमला करता है। भैंसे का रूप जिस तरह से भयानक होता है, उसी तरह यमराज के रूप को भी भयानक बताया गया था। यमराज उसको अपने वाहन के तौर पर प्रयोग करते हैं। जब व्यक्ति मरता है तो सबसे पहले यमदूतों के पल्ले पड़ता है, जो उसे यमराज के सामने उपस्थित करते हैं। यमराज को दंड देने का अधिकार प्रदान है। वही आत्माओं को उनके कर्म अनुसार नरक, स्वर्ग, पितृलोक आदि लोकों में भेज देते हैं। इसमें से कुछ को पुनः धरती पर फेंक दिया जाता है। ईश्वर ने लिखता है, चित्रगुप्त बांचता है, यमदूत पकड़कर लाते हैं और यमराज दंड देते हैं। मृत्यु का समय ही नहीं, स्थान भी निश्चित है, जिसे कोई टाल नहीं सकता। अब तो वाहन है देवताओं का, वो है गंगा माता का मगरमच्छ। देवी गंगा का वाहन मगरमच्छ है। सिंधु, गंगा, नर्मदा, ब्रह्मपुत्र, कावेरी आदि नदियों में जल में विचरण करने वाला प्रमुख प्राणी मगरमच्छ ही है। वैज्ञानिक कहते हैं कि मगरमच्छ हर परिस्थिति में जी लेते हैं। धरती पर इनका अस्तित्व लगभग 25 करोड़ साल से विद्यमान है। जल में इनकी मगरमच्छ की उपस्थिति से परिस्थितियां तंत्र बिगड़ सकता है। वर्तमान में बिजली उत्पादन के नाम पर गंगा और नर्मदा नदी की हत्या कर दी गई है। उसकी हत्या करने के चलते जल के राजा मगरमच्छ सहित कई प्राणियों का अस्तित्व संकट में है और कई तो अपना अस्तित्व खो ही बैठे हैं। गंगा नदी के दुर्लभ डॉल्फिन भी अपने अस्तित्व के संकट में जूझ रही है। अब शनि महाराज का जो वाहन है वो है कौवा। आप सब बहुत कम लोग ये बात जानते होंगे कि शनिदेव की सवारी कौवा या गिद्ध ही नहीं बल्कि पूरे नौ सवारी शनि शनिदेव की है, जैसे गिद्ध, घोड़ा, गधा, कुत्ता, शेर, सियार, हाथी, मोर और हिरण। शास्त्रों में कहा गया है कि शनिदेव जिस वाहन पर सवार होकर जिसके पास भी जाते हैं वो व्यक्ति उसी के हिसाब से फल का उत्तरदायी होता है। हालांकि कौवा को उनका मुख्य सवारी बताया गया है, क्योंकि कौवा एक बुद्धिमान प्राणी है। कौवे को अतिथि आगमन का सूचक और पितरों का आश्रम स्थल माना जाता है। पुराणों में भी ऐसी एक कथा के अनुसार इस पक्षी ने अमृत का स्वाद चख लिया था, इसलिए कहा जाता है कि इस प्राणी को कभी स्वाभाविक मृत्यु नहीं होती। कई बीमारी एवं मृतावस्था से भी इसकी मृत्यु नहीं होती है। इसकी मृत्यु आकस्मिक रूप से ही होती है। जिस दिन किसी कौवे की मृत्यु हो जाती है उस दिन उसका कोई साथी भोजन नहीं करता।
कौवा अकेले में भी भोजन कभी नहीं खाता, वह किसी साथी के साथ ही मिलकर मिल बांट कर भोजन ग्रहण करते हैं। कौवा लगभग 20 इंच लंबा गहरे काले रंग का पक्षी है, जिसके नर और मादा एक ही जैसे होते हैं। कौवा बगैर थके मीलों उड़ सकता है और भविष्य में घटने वाली घटनाओं का पहले से ही इसको आभास हो जाता है। पितरों का आश्रय स्थल जो होता है वो कौवा जो होता है। श्राद्ध पक्ष में कौवों का बहुत महत्व माना जाता है। इस पक्ष में कौवों को भोजन कराना अथवा अर्थात अपने पितरों को भोजन कराना माना गया है। शास्त्रों में कहा गया है कि कोई भी क्षमतावान आत्मा कौवे के शरीर में स्थित होकर विचरण कर सकती है। कौवे को भोजन कराने से क्या लाभ होता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि भाद्र महीने की सोलह दिन कौवे हर घर की छत पर मेहमान बनता है। यानी कि श्राद्ध पक्ष में ये कौवा जो होता है हर किसी की छत पर देखने को मिल जाएगा। लेकिन आजकल कौवों का भी अस्तित्व चूँकि पेड़ों की कटाई के कारण खत्म हो हो रहा है और बहुत कम कौवे हो गए। ये कौवे सोलह दिन श्राद्ध पक्ष को के दिनों में आते हैं। कौवे एक पीपल को पितृ प्रतीक माना जाता है। इन दोनों कौवे को, इन दिनों कौवों को खाना खिलाकर एवं पीपल में पानी पिलाकर पितरों को तृप्त किया जाता है। विष्णु पुराण में श्राद्ध पक्ष में भक्ति और विनम्रता से यथाशक्ति भोजन कराने की बात कही गई है। कौवे को पितरों का प्रतीक चूंकि माना जाता है, इसलिए श्राद्ध पक्ष के सोलह दिनों तक भोजन कराया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि कौवे के रूप में हमारे पूर्वज ही भोजन करते हैं। कौवे को भोजन कराने से सभी तरह के पितृ और कल सब काल सब दोष दूर होते हैं। अब भगवान भैरव का वाहन कुत्ता है। भगवान भैरव जी ने अपने वाहन कुत्ते को क्यों चुना, इसके पीछे एक रहस्यमयी कथा है कि कुत्ता जो होता है एक रहस्यमयी प्राणी है। कुछ धर्मों में से शैतान माना, शैतानी माना गया, तो हिंदू धर्म में से कुशाग्र बुद्धि और रहस्यों को जानने वाला प्राणी माना गया। कई मामलों में ये मनुष्यों की रक्षा करता है। भगवान भैरव ने इसे अपने वाहन तो नहीं बताया, लेकिन वह हमेशा इसे अपने साथ रखते हैं। इस्लाम के अनुसार जिस घर में कुत्ता होता है वहाँ फरिश्ते नहीं जाते। हिंदू धर्म के पुराणों में कुत्ते को यम का दूत कहा गया। ऋग्वेद में एक स्थान पर धन्य शब्द करने वाले श्वानों का उल्लेख मिलता है जो विनाश के लिए आते हैं। भैरव महाराज का ये सेवक होता है। हिंदू देवता भैरव महाराज का इसे सेवक माना गया। कुत्ते को भोजन देने से भैरव महाराज प्रसन्न होते हैं और हर तरह के आकस्मिक संकटों से भक्त की रक्षा करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि कुत्ते का प्रसन्न रखने से वह आपके आसपास यमदूतों को नहीं फटकने देते। कुत्ते को देखकर हर तरह की आत्माएं दूर भागने लगती हैं। इसी कारण कुत्ते को घर में रखा जाता है। कुत्ते की योग्यता, अगर दरअसल कुत्ता एक चूँकि एक ऐसा प्राणी है जो भविष्य में होने वाली घटनाओं और ईश्वर माध्यम सूक्ष्म जगत की आत्मा को देखने की क्षमता रखता है। कुत्ता कई किलोमीटर तक की गंध सूंघ सकता है और हिंदू धर्म में एक रहस्यमय प्राणी होने के कारण इसे माना गया है, लेकिन इसका भोजन कराने से हर तरह के संकटों से बचा जा सकता है।
चूँकि कुत्ता एक वफादार प्राणी होता है, जैसे कि मैंने दोस्तों पहले बताया, और जो हर खतरे को भाप लेता है। प्राचीन और मध्यकाल में पहले लोग घरों में अपने कुत्ते रखा करते थे ताकि वह जंगली जानवरों, लुटेरों और भूत आदि से बच सके। बंजारा जाति और आदिवासी लोग कुत्ते को पालते थे ताकि वो हर तरह के खतरे से पहले ही सतर्क हो जाए। भारत के जंगलों में रहने वाले साधु संत भी कुत्ते ही इसीलिए पालते थे ताकि कुत्ते उनके खतरे के प्रति सतर्क कर दें। आजकल लोग घर में कुत्ता इसलिए पालते हैं कि वो आपके और आपके घर के को चोरों से रक्षा कर सके, लेकिन कुत्ता पालना खतरनाक भी हो सकता है और फ़ायदेमंद भी। इसलिए कुत्ता पालने से पहले किसी धर्मज्ञ से ज़रूर सलाह ले ली जाए तो ये बहुत अति उत्तम होता है। कुत्ता जो है आपको राजा से रंग और रंग से राजा भी बना सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आदित्य का वाहन सात घोड़े, वरुण का वाहन सात हंस, ब्रह्मा का वाहन सात हंस, महेश्वरी का वाहन बैल, दुर्गा का सिंह और अग्नि का मेष आदि माने गए हैं। अगर आज की जानकारी मे, मेरी अगर आपको अच्छी लगे, जो कि मैंने कहीं से मुझे मिली थी तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करने की सोची, और अगर आज को आपको पसंद आए तो आप इसे आगे फॉरवर्ड कीजिएगा, लाइक कमेंट तो करना बनता ही है दोस्तों। और अभी तक जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर ALKA SARDA चैनल को सब्सक्राइब करें और लाल ऑल बटन की बेल को दबा दें ताकि सारे मेरी जितने भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसके नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच सकेंगे। तो हम जल्दी ही मिलते हैं इसी तरह के दूसरी वीडियो के साथ आपसे। तब तक के लिए have a nice day, good bye.